युग भूशन सुरिस्वर्जी महराज जो पंडित महराज के नाम से लोक प्रिय है अगर इनके बाहिय व्यक्तित्व का वर्णन करें तो लावन्य मैं देह, गौर वर्ण, करुणा मैं नेत्र जैसे विशेशन सही होंगे अगर अंतर व्यक्तित्व की बात करें तो परोपकारिता, दूरद्रस्टी, सात्विक्ता और ज्ञान वैभव के गुण प्रमुख नजर आते हैं 14 वर्ष की उम्र से ही आध्यात्म की और इनका रुजाव बढ़ने लगा था दस्वी की पढ़ाई के बाद माता पिता की आज्या लेकर वे धर्म अभ्यास के लिए आचारिय श्री राम चंद्र सुरी स्वर्जी महरास साहिप के पास गए मुमुक्षु की अध्भुत योग्यता देखकर गुरु ने उन्हें काशी, बनारस और दक्षिन के पंडितों के पास अध्यायन के लिए भेजा उन्होंने अल्प समय में ही शास्त्रों का गहन अध्यायन पुरा कर लिया शड़ दर्शन का तुलनात्मग अध्यायन करने के बाद उन्हें जिनेश्वर का मार्ग शुद्ध और सचोट लगा सत्रा वर्ष की उम्र में ही अनेक साधू साध्वी को जैन धर्म की गहराई पर अर्थपूर्ण वाचना देते थे चातुरमास आदी समय में दिन के नौनो घंटे सतत वाचनाएं देते ज्यान प्रदान करते हर विशय पर उनका पांडित्य था इसी कारण दिक्षा के बाद वे पंडित महराज के नाम से लोक प्रिय हो गए 21 वर्ष की आयू में उन्होंने अपने बड़े भाई महिंद्र कुमार और बहन कलावती के साथ दिक्षा ली प्राचीन ज्यान के विशय जैसे की प्राचीन खगोल, नीती शास्त्र, समाज शास्त्र, पंच तंत्र, अर्थ शास्त्र, चानक्य नीती, ज्योतिश विज्यान, आयूर्वेद पर उनका प्रभुत्व रहा साथ ही आधुनिक विशय जैसे की परियावरण विज्यान, भोगोल शास्त्र, व्याकरण, राश्त्रीय अंतर राश्त्रीय राजनीती, वानिज्य गतिविधियों, कॉस्मोलोजी, बायो टेक्नोलोजी, अस्ट्रोनॉमी, अस्ट्रोलोजी, ला अफ रिलेटिविटी जैस और भगवती सूत्र, आवश्यक निर्युक्ति आधी आगम ग्रंथों को वे सरल भाषा में प्रवचन के माध्यम से लोगों तक पहुचा रहे हैं। केसरिया जी, समेच शिखर जी, गिरनार जी आधी तीर्थों के समरक्षन पर उनका मार्गदर्शन और जन जागृती में इनकी भूमी का सराहनिय रही है। जैन धर्म को रिलिजियस माइनोरिटी का स्टेटस दिलाने में दिगंबर समुदाई को भी साथ लेकर अभियान को गती देने में इनका योगदान रहा है। आस्तिक भाव को जीवित रखने तथा आत्माव ज्यान के अनूठे पहलूओं को पेश करता ज्यान महुद सवज्योत इनही की प्रेरणा वा मार्गदर्शन का नतीजा है। गागर में सागर भरने जैसा यह है पंडित महराज सहेप का संशिप्त परिचय।